नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के विचार में। तो आज एक दिसंबर, तो आज का मुख्य विचार है कि मौजूदा समय में शादी से पहले जन्म पत्री मिलवाने की जगह खून के टेस्ट करवाने की ज़रूरत है और ये जानने की ज़रूरत है कि कहीं किसी को एड्स, एड्स जैसा कोई लाइलाज बीमारी तो नहीं। तो ये था आज का मुख्य विचार। अब बात करते हैं एक दिसंबर के साथ जुड़ी हुई ऐतिहासिक, वैज्ञानिक और सामाजिक जानकारियों के बारे में। तो एक दिसंबर 1915 को बाबू जितेंद्र नाथ की शहीद हुए। एक दिसंबर 1924 को क्रांतिकारी बब्बर अमर सिंह को लाहौर जेल में शहीद किया गया। एक दिसंबर उन्नीस में नागालैंड भारत का सोलहवां राज्य बना। एक दिसंबर उन्नीस में विज्ञानी डॉक्टर जेबीएस हाल्डेन का देहांत हुआ। एक दिसंबर 1965 में बीएस बीएसएफ की स्थापना की गई। एक दिसंबर 1970 में गदरी बाबा क्रांतिकारी सज्जन सिंह नारंगवाल का देहांत हुआ। एक दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में बिहार की एक गुंडा रणबीर सेना की ओर से सीपीआईएमएल के जो पक्ष के तिरसठ लोगों का कत्ल किया गया। तो ये था एक दिसंबर के साथ जुड़ी हुई विशेष जानकारियों के बारे में। और अब बात करते हैं विश्व एड्स दिवस के बारे में। तो एड्स दुनिया में नौ इशारिया चार मिलियन ऐसे लोग हैं जो एड्स से पीड़ित हैं, लेकिन उनको मालूम नहीं है कि वो एच आई वी के पीड़ित होने के बावजूद भी उनको उनके बारे में मालूम नहीं है कि वो एच आई वी के से पीड़ित हैं या ये उसको बीमारी लग चुकी है। तो एच आई वी मतलब बीमारियों के विरुद्ध संघर्ष करने वाली शारीरिक शक्ति का कमजोर हो जाना है, उसको एच आई वी कहते हैं। तो उन्नीस सौ इक्यासी में अमेरिका में सबसे पहले इस बीमारी के बारे में मालूम हुआ। तो उन्नीस सौ तिरासी को इस बीमारी को, जो ये बीमारी इस रोग को फैलाने वाले जो विषाणु हैं उसको एचआईवी का नाम दिया गया। और अमेरिकी और फ्रांसीसी विज्ञानियों ने मालूम किया इसके बारे में, इस रोग के बारे में। तो भारत में पहला मामला जो था एचआईवी का, वो सबसे पहला जो मामला था वो मद्रास में एक शख्स कमर्शियल वर्कर का सामने आया था। और उसी वर्ष ही दूसरा जो केस था वो मुंबई में सामने आया। और पंजाब में उन्नीस सौ सतासी के समय में तो नया नवा शहर है जो डिस्ट्रिक्ट भी है, तो वहाँ पर एक ट्रक ड्राइवर जो था उनकी रिपोर्ट में एचआईवी का जो केस था वो तीसरा केस जो आया। तो पहली बार 1 दिसंबर 1988 को विश्व एड्स दिवस मनाया जाने लगा। तो 30% जो मामले हैं एचआईवी के, वो 15 से 24 वर्ष की आयु के लोगों को ज़्यादा होते हैं। तो यूएनओ की एक रिपोर्ट के अनुसार 2030 तक एचआईवी की जो एड्स की जो महामारी को ख़त्म करने की जो कोशिश है वो की जा रही है कि 2030 तक इसको ख़त्म किया जाए। तो इस बीमारी के लक्षण क्या है? इस बीमारी के जो लक्षण हैं एचआईवी के, तो मरीज का जो वजन है, वेट है जो उसका, वो 10% कम हो जाता है। तो महीने से ज़्यादा बुखार, खांसी, जुकाम, उल्टियाँ, दस्त का लगे रहना, जीभ मुंह के अंदर फफोले और गुप्त अंगों में जो है गिल्टियाँ जैसे और चमड़ी में खार खुजली, तो इस तरह के जी जो इसके लक्षण हैं वो सामने आते हैं। अगर ये लगातार हो रहे हैं तो समझो कि आप एचआईवी से पीड़ित हो चुके हो।
तो इसके एचआईवी के जो रोग के पैदा होने के, बीमारी के पैदा होने के जो कारण है, वो है किसी पराये मर्द या औरत के साथ असुरक्षित जो है यौन संबंध, बिना जांच के खून जो है एक दूसरे को देना या लेना, या एक ही सिरिंज सुई के साथ इंजेक्शन लगाना, विशेष करके जो नशा करने वाले लोग हैं, जो मेडिकल नशे करते हैं, तो वो एक ही सिरिंज से कई कई लोग जो है एक ही सुई से एक दूसरे को इंजेक्शन लगाते हैं, जिससे एचआईवी फैलता है। तो अगर किसी औरत को एचआईवी है तो वो उसके पैदा होने वाले बच्चे को भी एचआईवी होगा, वो भी इस रोग से पीड़ित होगा, हो सकता है, बच्चे को भी हो सकता है। तीसरा कारण है कि जैसे आजकल टैटू बनाने का जो क्रेज है, तो उसके ऊपर भी कान, नाक या शरीर के और कहीं भी भी ये टैटू बनवाना के लिए, या फिर एक ही ब्लेड से कई लोगों के शेव करने से या उसका इस्तेमाल करने से, या एक ही टूथब्रश जो है उसका इस्तेमाल करने से ये एक दूसरे को एचआईवी फैल सकता है। अगर एक व्यक्ति को एचआईवी है और उसका जो इस तरह का सामान जो यूज़ करते हैं तो वो दूसरे को भी हो सकता है। तो एक और इसकी भ्रांति है इसके अंदर लोगों में कि अगर किसी को एचआईवी है तो वो एक साथ रहने, हाथ मिलाने, एक साथ सोने, खाने से एच I या कीट पतंगे, खटमल, मच्छर के काटने से ये नहीं फैलता है। तो एचआईवी के इलाज के लिए पंजाब में 625 आईसीटीसी सेंटर जो है, जहां मरीजों की काउंसलिंग की जाती है। तो 9 आरटी सेंटर जो है जिसमें मुफ्त इलाज किया जाता है। तो जहां मुफ्त इसके टेस्ट किए जाते हैं, तो इसके अलावा जो ब्लड बैंक है वो 112 है पंजाब में। सरकारी जो प्राइवेट या मंजूर शुदा या जो मिलिट्री के टोटल जो है वो 112 है। तो एच I से बचने का एक ही आसान जो है वो तरीका है कि इससे जितना भी एक दूसरे से उसका सामान जो है वो यूज़ करने से परहेज किया जाए।
तो अब बात करते हैं इंग्लैंड। तो इंग्लैंड जो है वो 1519 में विचेस्टर को इंग्लैंड की जो राज्य राजधानी के तौर पे बनाया गया था। तो इस समय इंग्लैंड की जो राजधानी है वो लंदन है। तो दूसरे मुख्य शहर जो है, शहर में Birmingham, Manchester, Sheffield, Liverpool, Newcastle वो शामिल है। तो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच लगभग 50 किलोमीटर की दूरी और उसके एक ये देश एक दूसरे से चैनल टर्न यानी कि पानी के नीचे से सुरंग के साथ ये एक दूसरे से द्वारा जो है वो जुड़े हुए हैं, जो कि उन्नीस सौ चौरानवे में इनको बनाया गया था उस सुरंग को। तो इंग्लैंड की जो सबसे बड़ी झील है उसका नाम वेंदरमेर है और इंग्लैंड का सबसे ऊंचा जो पर्वत है स्कैफल पाइक है, जो लगभग 978 मीटर यानी कि 3209 फीट की ऊंचाई पर है। तो गर्मियों में ओलंपिक खेलें खेल जो हैं वो लंदन में तीन बार 1908, 1948 और 2012 को आयोजित किए गए थे। अब बताते हैं आपको कुछ हैरानीजनक तथ्य। समुद्र में नौकाएं या जहाज़ों के लिए जो 115 किलोमीटर की जो रफ्तार है वो निश्चित की गई है। तो जो हम पत्र लिखते हैं, डाक पत्र लिखते हैं, तो डाक पत्र के ऊपर अगर उल्टी टिकट लगा दी जाए तो वो कानूनी जुर्म है, सजा याफ्ता जुर्म है वो। तो आत्महत्या की कोशिश करना भी एक कानूनी जुर्म है, उसके अंदर भी आपको सजा हो सकती है। तो किसी भी जनतक जगह पर एक पैमाने से ज़्यादा शराब पीना गैर कानूनी अपराध है।
तो वाल्टर आर्नोल्ड नाम के एक व्यक्ति को अठारह में तेज रफ्तार तेज रफ्तार से गाड़ी चलाने के लिए जुर्माना लगाया गया था। उसके बाद ही ये तेज रफ्तार के ऊपर जुर्माना लगाने का जो उसकी शुरुआत हुई। और दुनिया की आज तक की जो सबसे छोटी लड़ाई, सबसे छोटी जंग है, वो इंग्लैंड और जंजीबार के बीच में लड़ी गई और अठारह में ये जंग हुई, जो लगभग 38 मिनट चली और इस 38 मिनट में इंग्लैंड की जीत हुई। जैसे दोस्तों, आज का विचार और उसके बारे में जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना, कमेंट करके अपने विचार ज़रूर देना।